So what's up guys, first of all welcome to our channel help hai beta.
नमस्कार दोस्तों, आज की video main ham apke liye जनरल नॉलेज में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले Top 10 question लाए हैं। इस video में आपको एक बोनस क्वेश्चन भी मिलेगा जिसका answer आपको ही देना पड़ेगा। तो इससे पहले हम video को शुरू करें, आप
हमारे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट आगे चल के मिस ना कर पाए। तो चलिए आगे चलते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन रहा आपकी स्क्रीन पर, भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके पास पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर केरला। दोस्तों प्रत्येक प्रश्न के answer के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा। इसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। क्वेश्चन फर्स्ट का answer चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, उत्तर प्रदेश। भारत के उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादन किया जाता है। उत्तर प्रदेश में भारत का लगभग चौंतीस प्रतिशत गेहूं उत्पादन किया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, गुजरात या फिर हरियाणा को? क्वेश्चन सेकंड का answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है। यहाँ पर भारत की लगभग पैंतीस दशमलव पाँच लाख टन चीनी उत्पाद की जाती है। थर्ड क्वेश्चन है, भारत के किस क्षेत्र में अत्यधिक असिंचित खेती की जाती है? कनेरा के मैदान, गंगा के मैदान, दक्कन के पठार या फिर पंजाब के खेतों में? answer चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, दक्कन के पठार में। भारत के दक्कन के पठार में सबसे ज़्यादा असिंचित खेती की जाती है। फोर्थ क्वेश्चन है, भारत लौह अयस्क का निर्यात मुख्यतः किस देश को करता है? अमेरिका, कनाडा, चीन या फिर जापान को? answer चला जाएगा option number four, Japan. Bharat लौह अयस्क का सबसे अधिक निर्यात जापान को करता है। पहले भारत लोहे का सबसे अधिक निर्यात चीन को करता था, लेकिन अब ये स्थान जापान ने ले लिया है। क्वेश्चन फाइव है, भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी मदद से स्थापित किया गया है? अमेरिका, रूस, जापान या फिर कनाडा की मदद से? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, रूस। भिलाई इस्पात संयंत्र रूस की मदद से भारत में स्थापित किया गया है। क्वेश्चन सिक्स है, इनमें से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है? विक्रय कर, उत्पाद कर, धन कर या फिर मनोरंजन कर? सही answer चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, धन कर। किसी भी देश का धन कर ही उस देश का प्रत्यक्ष कर होता है। क्वेश्चन सेवन है, राष्ट्रीय आय किसे कहते हैं? आयकर को, प्रत्यक्ष कर को, मूल्य को या फिर उत्पाद लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद को? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, उत्पादन लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद। जिस देश में जितना अधिक उत्पादन होगा उस देश की राष्ट्रीय आय उतनी ही अधिक होगी और उस देश की स्थिति भी उतनी ही अधिक सुदृढ़ होगी। क्वेश्चन एट है, पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है पंद्रह सौ छब्बीस में, सोलह सौ ग्यारह में, ग्यारह सौ इक्कीस में या फिर सोलह सौ पचहत्तर में।
Answer चला जाएगा ऑप्शन नंबर एक, 1526 में। पानीपत की पहली लड़ाई 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में हुई थी। यह लड़ाई इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच हुई थी। इस लड़ाई में बाबर ने इब्राहिम लोधी को पराजित कर दिया था। क्वेश्चन नाइन है, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोटोमोलॉजी, टोपोलॉजी, हाइड्रोलॉजी या फिर लिम्नोलॉजी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, लिम्नोलॉजी। झीलों के अध्ययन को लिम्नोलॉजी कहते हैं। क्वेश्चन टेन है, शिव समुद्रम किस नदी पर बनाए गए जलप्रपात है? गंगा, गोदावरी, कृष्णा या फिर कावेरी नदी पर? आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, कावेरी। शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पर बनाया गया है। तो ये है इस video का बोनस क्वेश्चन। क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे थे? काशी में, पाटलिपुत्र में, उज्जैन में या फिर श्रवणबेलगोला में? जो लोग इसका आंसर जानते हैं वो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो दोस्तों video अगर अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना ना भूलिएगा और ऐसे ही जनरल नॉलेज, Intresting question और फैक्ट्स विद Gk की अधिक video के लिए हमारे चैनल help hai beta को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। हम मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए good bye and take care.